Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bache hue chawal se kheer banane ka ekdam naya aur unique tarika. ये खाने में भी बहुत tasty लगती है और बनाने में भी ज़्यादा से ज़्यादा 15 minute लगेंगे और तैयार हो जाती है। और सबसे बड़ी बात, ये बनती बहुत ही tasty है। तो friends चलिए हम लोग बिना देर करे शुरू करते हैं। तो friends इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी चावल बने हुए, ये है काजू बादाम, ये मैंने ली है किशमिश और ये है बीच में इसमें इलायची। ये बड़ी इलायची है, मैंने इसको बारीक कूट लिया है। और ये है एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर। और ये लिया है मैंने दूध, ये आधी किलो दूध है जिसे मैंने उबाल दे लिया है। तो अब friends हम करते हैं, ये एक कटोरी जो चावल है मैं इसको, आप चाहें तो इसको मिक्सी में चला सकते हैं, लेकिन मैंने इसको मिक्सी में नहीं चलाया है क्योंकि ये बहुत बारीक नहीं करना है। आप चाहें तो मिक्सी में एक या दो बार घुमा सकते हैं, लेकिन मैं ये इसी में फोड़ लूँगी। ये चावल मैं हल्के हल्के मैश कर लूँगी। Friends आपने bache hue chawal से बहुत सारी रेसिपी बनाई होंगी, जैसे डोसा, या जैसे आपने चावल फ्राई किए होंगे, या आपने चावल का परांठा भी बनाया होगा, या आपने हो सकता है चावल की कोई मिठाई भी बनाई हो। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपने चावल की बनाई होंगी। लेकिन आज मैं आपके लिए एकदम डिफरेंट चीज़ लेकर आई हूँ जो कि है बहुत ही अच्छी लगने वाली और घर में लगभग सबको पसंद आने वाली। और सबसे बड़ी बात है कि ये बन भी बहुत जल्दी जाएगा और लगेगी भी बिल्कुल सेम ऐसी ही जैसे कि आप नॉर्मल खीर बनाते हो, और ये बन भी उससे बहुत जल्दी जाएगा। आप इसे बनाकर तो देखें, मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बहुत बहुत पसंद आएगी। वैसे आप नॉर्मल खीर बनाते हैं तो उसमें बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन ये देखिए चावल मेरा टूट चुका है। अब मैं गैस जला लेती हूँ। ये फुल फैट दूध है, आप इसमें full fat milk का ही यूज़ करें। इसकी खीर बहुत बहुत अच्छी बनती है। मैं उबाल मैं पहले ही दे चुकी हूँ। अब मैं ये एक कटोरी चावल इसमें छोड़ देती हूँ। ये मैंने तोड़ लिए हैं चावल, आप साबुत ना डालें, आप थोड़ा सा तोड़ कर डालें, उससे आपकी जो खीर बनेगी वो एकदम रबड़ी जैसी बनेगी। अब मैं इसको तेज गैस कर देती हूँ, लेकिन मैं इसके पास ही खड़ी रहूँगी जिससे कि ये कहीं बाहर ना निकल जाए। इसमें मैं डालूँगी आधा कटोरी चीनी। Friends आप चीनी थोड़ा कम ही रख कर चलें क्योंकि चीनी एकदम हो सकता है तेज़ हो जाए, तो इसलिए आप फ़िलहाल आधा कटोरी चीनी डालें, बाद में आप टेस्ट करने के बाद लगे आपको कम है तो और डाल लें। वैसे तो मीठे में थोड़ा चीनी ज़्यादा ही लगती है और अच्छी भी थोड़ा तेज़ ही लगती है, तो आप चीनी पहले आधा कटोरी डालें, उसके बाद बाद में देख लें यदि वो कम लगती है तो और डालें। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स।
थोड़े से मैं अंदर डाल रही हूँ, थोड़े से मैं ऊपर डालूँगी। इलायची मैं सारी इसमें डाल रही हूँ। इलायची मैं साबुत नहीं डालती हूँ, हमेशा कूट कर डालती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों को इलायची मुंह में आती हुई अच्छी नहीं लगती, दाने दाने जो आते हैं, तो इसलिए मैं हमेशा कूट लेती हूँ। किशमिश भी सारी मैंने अंदर डाल दिया, सिर्फ थोड़े से काजू और बादाम रोके हैं ऊपर से सर्व करते हुए डालने के लिए। आप चाहें तो इसमें पिस्ता या केसर या कोई भी और ड्राई फ्रूट्स जैसे गोला आप घिस कर डाल सकते हैं। मेरे बच्चे गोला भी नहीं खाते इसलिए मैंने नहीं डाला है। आप चाहें तो इसमें गोला भी घिस कर डाल दे सकते हैं। मैं इसको मीडियम फ्लेम करके पकने रख देती हूँ। ये 10 मिनट में आपकी खीर इतनी बढ़िया रबड़ी जैसी तैयार हो जाएगी कि आप एक बार खाएंगे तो bache hue chawal ki to har baar yahi banayenge. Friends ये लिया है मैंने एक चम्मच कस्टर्ड, मैंने सिर्फ एक ही चम्मच कस्टर्ड लिया है। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, आप चाहें तो दूध में भी घोल सकते हैं। मेरे दूध निकालना ध्यान नहीं रहा था, मैंने सारे में उबाल दे दिया था, तो इसीलिए मैं इसको यदि गर्म दूध में घोलती तो इसमें गांठें बन जाती, तो इसलिए मैंने इसको पानी में घोल लिया, नॉर्मल पानी में। अब मैं इसको इसमें मिला दूँगी। अब ये इससे थोड़ा गाढ़ा भी होती चली जाएगी और इससे जो इसका फ्लेवर आएगा ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। अब friends आप देख सकते हैं मैंने कोई भी चीज़ मार्केट से नहीं खरीदी है। कस्टर्ड भी घर में होता है और bache hue chawal का कितना अच्छा यूज़ हुआ है ये आप भी देख सकते हैं। दूध आपके घर में होता ही है और ड्राई फ्रूट्स भी लगभग होते ही हैं। मैंने कोई एक्स्ट्रा ड्राई फ्रूट्स ऐसा नहीं डाला जो कि आपको मार्केट से तुरंत ख़रीदना पड़े। नॉर्मल डाले हैं, सब कुछ नॉर्मल डाला है। ये देखिए ये गाढ़ी होनी शुरू हो गई है कुछ कस्टर्ड डालने से और कुछ दूध के पकने से। आप इसे मुश्किल से 5-7 मिनट और पकाएंगे तो ये इतनी बढ़िया खीर बनेगी जैसे आप रबड़ी खा रहे हो। आप चाहें तो इसमें मीठा चेक कर सकते हैं। अब मैं इसे पकने रख रही हूँ मीडियम फ्लेम पर 5 से 7 मिनट तक। ये देखिए ये कितनी गाढ़ी हो चुकी है। खीर रखने के बाद भी थोड़ी गाढ़ी होती है, तो इसलिए आप चाहें तो इसको ऐसे भी रोक सकते हैं या आप चाहें तो और थोड़ा रबड़ी जैसी खाते हैं तो इसे और पका सकते हैं। मैं इसको सिर्फ 2 मिनट और पकाऊंगी। वैसे ये तैयार है, लेकिन हम लोग थोड़ी गाढ़ी खाते हैं तो इसलिए थोड़ा सा और पका रही हूँ। वैसे ये बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए ये एकदम गाढ़ी रबड़ी के जैसी हो चुकी है। अब आप इसमें मीठा चेक कर लें और कम ज़्यादा जो भी हो आप उसी अकॉर्डिंग थोड़ा सही कर लें इसको। और friends यदि आप खीर गर्म खाते हैं तो आप ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। वैसे खीर ठंडी बहुत अच्छी लगती है, आप इसे फ्रिज में रखें या 20 मिनट या आधा घंटा, उसके बाद ये खीर बहुत बहुत अच्छी लगेगी। तो आप इसे चाहे फ्रिज में रख लें और चाहे इसे गर्म खाएं। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसको सर्व कर लेती हूँ। ये मैंने सर्व कर लिया। अब मैं इसमें ऊपर से डालूंगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स।
क्योंकि मेरे घर में थोड़ा क्रंची पसंद है ड्राई फ्रूट्स, तो इसलिए मैं थोड़े से ऊपर से डाल देती हूँ। आप चाहें तो अंदर भी डाल सकते हैं सारे। अब आप चाहें तो इसमें गोला भी कद्दूकस करके डाल दे सकते हैं और केसर भी डाल सकते हैं या कुछ भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने ये एकदम डिफरेंट बनाने की कोशिश की है। I hope आपको पसंद तो ज़रूर आएगी। और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि ये आपको कैसी लगी और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। और हाँ, यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.